देश के दिग्गज निवेशक और Avenue Supermarts के Founder Radhakishan Damani ने अब FMCG स्पेस में Nykaa जैसे brands को टक्कर देने के लिए Bangalore based beauty and personal care brand Health and Glow का अधिग्रहण किया है। बता दें कि पर्सनल केयर और रिटेल चेन से ये डील 700 से 750 करोड़ रुपए में फाइनल हुई है। वहीं अगर बात करें Health & Glow की तो साल 2015 में बॉम्बे स्वदेशी स्टोर्स के बाद ये दमानी का दूसरा सबसे बड़ा अधिग्रहण है। बता दें Health & Glow को उन्नीस में लॉन्च किया गया था, जहां कंपनी ने चेन्नई में अपना पहला फिजिकल स्टोर खोला था। तो वहीं अब कंपनी ने Bangalore, पुणे, मुंबई समेत कई और शहरों में 175 से ज़्यादा स्टोर खोल दिए हैं। इसके साथ ही अगर कंपनी की मौजूदा स्थिति की बात करें तो वित्त वर्ष 2021 से 22 में कंपनी का रेवेन्यू 200 करोड़ रुपए रहा था और इस बात की उम्मीद जताई जा रही है कि वित्त वर्ष 2022 से 23 में कंपनी की बिक्री 370 करोड़ रुपए के आंकड़े को छू सकती है। वहीं एक रिसर्च फर्म के अनुसार देश का beauty and personal care market 2023 के अंत तक 18.3 बिलियन डॉलर का होने की उम्मीद है और दमानी के सेगमेंट में एंटर करने से Nykaa जैसे कंपनियों को चुनौती मिलेगी। इसके साथ ही आपको ये भी बता देते हैं कि Radhakishan Damani दिग्गज निवेशक Rakesh Jhunjhunwala के गुरु हैं और एक कारोबारी होने के साथ साथ वो शेयर बाजार के बड़े निवेशक भी हैं। अगर जून 2023 के कॉर्पोरेट शेयर होल्डिंग डेटा की माने तो दमानी के पास पब्लिकली 14 शेयरों में करीब एक लाख छाछठ हजार करोड़ रुपए की हिस्सेदारी है, जिनमें इंडिया सीमेंट्स और टाटा ग्रुप जैसी कंपनियां शामिल हैं। वहीं अब देखना होगा कि क्या दमानी Health & Glow की मदद से Nykaa जैसे brands को टक्कर दे पाएंगे। आपकी इस बारे में क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे भी लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें और देखते रहें Jagran Business.